सोलन शहर से अतिकर्मन हटाने को लेकर मोहीम अब दिन परते दिन जोर पकड रही है शहर में आज भी आवैद कबजों पर प्रिशासन का पीला पंजा चला प्रिशासनिक अधिकारियों ने आज सोलन के ठोडो बैदान के समीप अतिकर्मन कारियों पर शिकंजा कसा और जिन भी लोगों ने सडक किनारे रेलिंग लगाई थी उन्हें हटाया गया एजिम सोलन ने जानकारी देती हुए बताया कि शहर में पैदल चलने के लिए रास्ता बचा ही नहीं है जिसके चलते ही ये मुहीम शुरू की गई है और जल्द ही सडक किनारे से अवैद कबजा हटा कर वहाँ पैदल चलने के लिए पात बना दिया जाएगा हाँ अभी तो हमारा फोकस इंक्रोच्मेंट हटाने पर है उसके बाद जो नेक्स्ट होगा वो नेक्स्ट टेप क्या होगा वो डिस्कुस करेंगे रोड क्लियर होगी तो उसके बाद बस्टॉप और मेंली पेडिस्ट्रिन पाथ बनना चाहिए यहां पर जो लोग पैदल चलते हैं उनको तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता है रोड पे आ जाते हैं गाडियां साथ-साथ चलती हैं साथ-साथ लोग चलते हैं पेडिस फीट अब देख रहे हैं जैसा की सामने जहां तक हो सकेगा वैसे बारा बचे तक का टागेट था और काम भी करने होते हैं हमें तो देखते हैं मैक्सिमम्म भी समय क्या हुआ है एक बचे तक शायद बिलकुल बिलकुल यह जो अवेद कबजे हटाने की सरकार की महीम है यह बहुत अच्छा कदम है क्योंकि जो सरकारी जमीन पर लोग उन्हें कबजा करके उन्हें आगे क्रायवे दे रखा और सालों सालों से क्राया खाई जा रहे हैं जमीन सरकार की और पेट लोग अपना भर रहे हैं इसलिए जो महीम सरकार ने चलाई है बहुत अच्छी महीम है सब्सक्राइब करें चलती रहने चाहिए और टाइम टू टाइम जो एस्टेम मेडम है या जो भी कोई एस्टेम आयो इसको महिने दो मिन में रिवीव जरूर करें आपको बता दी कि सोलन शहर से अतिकर्मन हटाने को लेकर मुहीम अब दिन परते दिन जोर पकड़ रही है शहर में आज भी आवैद कबजों पर प्रिशासन का पीला पंजा चला प्रिशासनिक अधिकारियों ने आज सोलन के ठोड़ो मैदान के समीब अतिकर्मन कारियों पर प्रिश कंजा कसा और जिन भी लोगों ने सडक किनारे रेलिंग लगाई थी उन्हें हटाया गया प्रजाब के स्री टीवी के लिए सोलन से कीर्थि कोशल की रिपॉर्ट